अस्सलाम वालेकुम। Tahir Nazir channel RYK Maths से हाजिर है। स्टूडेंट्स, आज हमारा लेक्चर जो है वो 10 मैथमेटिक्स का है, unit number 7 introduction to trigonometry, exercise 7.2, question number 9 है कि हमने एरिया फाइंड करना है सेक्टर का। तो सेक्टर क्या होगा कि ऐसी फिगर जो दो रेडियस के बिटवीन जो एरिया होगा उसको हम क्या कहेंगे, सेक्टर कर लेंगे। जैसे ये हमारे पास जो है, यानी कि ये हमारे पास एक सेक्टर है, ये सारा, ये जो हमने शेड कर दिया इसको, ये सारी वैल्यू हमारे पास सेक्टर है, हमने इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसके लिए हमने स्टूडेंट्स ये देखना है कि पहले तो डाटा क्या गिवन है हमारे पास। सेंटर से आउटर मोस्ट पॉइंट तक जो डिस्टेंस है उसको हम क्या कहते हैं, उसको आर, यानी कि वो रेडियस कहते हैं। कितना गिवन है हमारे पास वो स्टूडेंट्स, वो हमारे पास ये यहाँ पे कोई फिगर हमने लगाई हुई है इसलिए राइट नहीं हो रहा है, यहाँ पे इसको रेज करते हैं और इसके नीचे से स्टार्ट करते हैं लिखना। यहाँ पे हमारे पास जो रेडियस दिया हुआ है वो हमारे पास कितना है, 6 सेंटीमीटर, ये आर। फिर जो दो रेडियस के बिटवीन एंगल बन रहा है वो हमारे पास क्या दिया हुआ है, 60 डिग्री। हमने पढ़ा था जब फार्मूला लगाना है, एंगल जब भी लेना है हमने रेडियन में लेना है, तो 1 डिग्री कितने रेडियन के इक्वल होता है, पाई ओवर 180 रेडियंस के स्टूडेंट्स। तो इसका मीनिंग है कि हमने जो वैल्यूज़ ये ली है 60 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाई ओवर 180 रेडियन से, तो 0 0 से कैंसिल होगा और 6 थ्री दा क्या आ जाएगा, 18, क्या आएगा पाई ओवर 3, और साथ हम क्या राइट करेंगे, रेडियंस राइट करेंगे। तो क्वेश्चन हमारे पास क्या है कि हमने क्या फाइंड करना है, इसमें area of a sector find करना है। क्वेश्चन हमारे पास है कि एरिया ऑफ अ सेक्टर, जो एरिया ऑफ ए सेक्टर है हमारे पास वो हमने फाइंड आउट करना है। अब एरिया ऑफ ए सेक्टर का जो फार्मूला होता है हमारे पास स्टूडेंट्स वो क्या है हमारे पास, एरिया ऑफ अ सेक्टर याद करेंगे, सेक्टर क्या बन रहा है, पी ओ और R, one by two R square और थीटा। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी आ सकता है। हमने वन बाई टू राइट कर लिया, रेडियस कितना आ रहा था हमारे पास 6, उसका स्केयर, थीटा हमने रेडियंस में लेना है तो ऑलरेडी हमारे पास किस में है, रेडियंस में है।
तो इसके साथ ही स्टूडेंट्स हमारे पास जो वैल्यू आई है इसमें क्या आएगा, ए फॉर एरिया और वन बाई टू, सिक्स का स्केयर क्या आएगा थर्टी सिक्स, और हमारे पास आ रहा है pi by three, three cancel होगा, थ्री वन दा थ्री, थ्री टू दा सिक्स, और अब ये ट्वेल्व है तो क्या आएगा टू सिक्स दा ट्वेल्व। तो हमारे पास सिक्स पाई आ गया। जब हम इसकी वैल्यूज़ पुट कर लेंगे पाई की, पाई की वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली हमारे पास किसके इक्वल है, हमारे पास को थ्री पॉइंट वन फोर टू, इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा वन एट पॉइंट एट फाइव। जब एरिया लेते हैं हमेशा स्केयर यूनिट में लेते हैं तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, सेंटीमीटर स्केयर। तो ये हमारे पास इसका आंसर आएगा। ये हमारे पास फर्स्ट पार्ट था स्टूडेंट्स, और सेकंड पार्ट के हमने पास गिवन है वो भी शेप गिवन है हमारे पास इसकी, तो वो शेप हम खुद बनाएंगे इसमें। ये इस तरह से कुछ है और ये हमारे पास इस फिगर का हमने एरिया निकालना है। ये सेंटर ओ है और ये जो एंगल दिया हुआ है हमारे पास कितना दिया हुआ है फोर्टी फाइव का, और पी और क्या गिवन है हमारे पास यहाँ पे आर पॉइंट दिया हुआ है, पी और आर। अब इसके बाद जो हमारे पास रेट वैल्यूज़ हैं वो भी साथ मेंशन है, ट्वेंटी और सेंटीमीटर। अब हमने ये जो फिगर बन रही है इसमें, इसका भी हमने क्वेश्चन यही है कि हमने एरिया फिगर फाइंड करना है, तो ये भी सेक्टर बन रहा है, ये हमारे पास गिवन है, पहले इसको हम आर लिख लेंगे। जो आर आ रहा है हमारे पास वो किसके इक्वल आ रहा है, ट्वेंटी और साथ आ रहा है सेंटीमीटर हमारे पास स्टूडेंट्स। रेडियस आ गया, इट इज़ का रेडियस, और जो सेंटर में एंगल बन रहा है वो हमारे पास क्या बन रहा है, फोर्टी फाइव डिग्री। तो जो वन डिग्री है पहले हमने उसको रेडियस रेडियन में चेंज करना है, वो किसकी इक्वल है, पाई ओवर वन एटी रेडियंस के। तो स्टूडेंट्स फोर्टी फाइव को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे पाई ओवर वन एटी रेडियन से। अब इसमें से जो पाई आएगा वैसे ही, और पाई को जब हम फोर्टी फाइव को फोर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, वो वन एटी आएगा। इसका मतलब क्या आ गया, पाई बाय फोर और रेडियंस आएगा। फिर हमने फाइंड करना है एरिया ऑफ अ सेक्टर, वो हमारे पास किसकी इक्वल है, one by two R square और थीटा। अब वन बाय टू रेडियस हमारे पास किसके इक्वल है, ट्वेंटी के, और थीटा हमारे पास किसके इक्वल है, पाई ओवर फोर के। अब एरिया ऑफ सेक्टर का हमने फार्मूला लिख दिया। अब इसमें से हमारे पास अब देखें सॉल्व करना है हमने, तो जब सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स इसमें हम, तो वन बाई टू तो वैसे ही आ गया, ट्वेंटी का जो स्केयर होगा वो हमारे पास इक्वल आएगा फोर हंड्रेड के, और पाई वैसे ही पाई की वैल्यू ओवर फोर। अब देखें ये जो हमारे पास वैल्यूज़ बन रही है फोर टू द एट बनेगा और ये एट फाइव द फोर्टी और ज़ीरो तो कितना आ गया फिफ्टी और पाई। फिर हमने इसको डेसिमल में निकालना है तो पाई की वैल्यू हमारे पास होती है थ्री पॉइंट वन फोर टू। तो जब इसका आंसर हम मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टी को थ्री पॉइंट वन फोर से तो बनेगा वन फिफ्टी सेवन पॉइंट वन और जो एरिया निकलेगा हमारे पास किस में निकलेगा, सेंटीमीटर और स्केयर्स में। अब इसके साथ जो क्वेश्चन नंबर टेन है हमारे पास कि हमने क्या फाइंड करना है इसमें, find the area of the sector inside a central angle, ये दो बार राइट हो गया है। तो इसमें से हमारे पास अगर इसको हम ऐसे ब्लैक कर दें, सेंट्रल दो बार लिखा गया, इसको हम ये कट कर देते हैं इसको। अब इसमें से स्टूडेंट्स देखेंगे हमारे पास जो वैल्यूज़ आ रही है, अब एरिया सेक्टर ही फाइंड करना है हमने, ठीक है। और सेंट्रल एंगल क्या है, उसी तरह की फिगर है हमारे पास। अगर वही अगर हम पहले वाली फिगर बना लें ये इस तरह से, लेट्स सपोज ये और ये हमारे पास ऐसे है, यहाँ पे हम ले लेते हैं कोई ए और बी, ये हमारे पास आर्क लेंथ होगी और रेडियस हमारे पास कितना दिया हुआ है सेवन मीटर, और ये जो एंगल बन रहा है कितना बन रहा है ट्वेंटी डिग्री बन रहा है। तो हमने क्या फाइंड करना है इसमें, एरिया ऑफ ए सेक्टर। तो ये जो ओ से बी तक है इसका मतलब हमारे पास रेडियस है कितना गिवन है वो सेवन सेंटीमीटर। फिर जो सेंटर पे एंगल बन रहा है वो कितना बन रहा है ट्वेंटी डिग्री। तो वन डिग्री हमारे पास किसके इक्वल था पाई ओवर वन एटी रेडियंस के। तो डिग्री को हम चेंज कर लेंगे रेडियंस में, पाई ओवर वन एटी से मल्टीप्लाई करेंगे, ज़ीरो ज़ीरो से कैंसिल और क्या आएगा टू नाइन द एटीन। ये हमारे पास रेडियंस पे हमने थीटा फाइंड आउट कर लिया। अब जैसे ही हमने थीटा फाइंड कर लिया फिर हमने फार्मूला याद भी किया है, वेरी इंपॉर्टेंट है एमसीक्यूज़ के लिए। एरिया ऑफ अ सेक्टर वो किसके इक्वल है हमारे पास जी, तो स्टूडेंट्स क्या फार्मूला था, one by two R square और थीटा था हमारे पास। तो जब हमने वैल्यूज़ की लिख ली है वन बाय टू और रेडियस हमारे पास जो आ रहा है वो सेवन था, सेवन का स्केयर आएगा और थीटा आ रहा है पाई ओवर नाइन। अब जी इसमें से हमने इसका स्केयर लेना है तो क्या बनेगा वन बाय टू सेवन का स्केयर फोर्टी नाइन और पाई ओवर नाइन। अब इसको मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी नाइन पाई की वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर हमने राइट करनी थी, ठीक है, तो इसमें से क्या आएगा 3.142 और नाइन टू दा हमारे पास क्या आ जाएंगे 18। जब इनको मल्टीप्लाई करके डिवाइड करेंगे, वो डेसिमल में कैलकुलेटर पे निकालना है, तो क्या आएगा आंसर 8.55। और क्योंकि हमने यूनिट देखने हैं कि हमारे पास आर के साथ क्या यूनिट दिए हुए हैं। अच्छा, आर के साथ यहाँ पे स्टूडेंट्स देखें हमारे पास जो यूनिट्स दिए हुए हैं वो हमारे पास क्या दिए हुए हैं, यहाँ पे मीटर्स में दिए हुए हैं। मैंने इसमें सेंटीमीटर राइट किया है, तो इसका मतलब यहाँ पे भी क्या आएगा हमारे पास मीटर आएगा। यहाँ पे भी हमने क्या राइट करेंगे मीटर्स। तो इसका मतलब जो आंसर बनेगा एंड पे वो किस पे बनेगा, मीटर स्क्वायर में। That's a very important one. अगर सेंटीमीटर गिवन होगा तो तब सेंटीमीटर पे बनेगा, वरना ये मीटर्स में हमने ही बनाना है इसमें। जी तो स्टूडेंट्स, आई होप कि आपको लेक्चर समझ आ रहा होगा। साथ साथ इस लेक्चर को शेयर भी करें और कमेंट्स भी दें इसमें। जी तो क्वेश्चन नंबर 11 है हमारे पास कि Sahar is making skirt, each panel of skirt is of the shape of the shaded diagram. अब शेडेड डायग्राम ये वाली है, देखिए ये ऊपर वाली खाली है, इसमें ये हमने शेड की हुई डायग्राम है, ये वाली है, बाकी नहीं, ऊपर वजह पेटी है। तो how much material cloth is required for each panel, तो इसमें उन्हें कितना मटेरियल चाहिए होगा इसके लिए। तो पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये एंगल दिया हुआ है सेंटर के साथ, हमने ये इसको राइट करेंगे। तो कितना एंगल दिया हुआ है हमारे पास इसमें से स्टूडेंट्स, एंगल्स हमारे पास दिया हुआ है 80 डिग्री। तो 80 डिग्री को हम भी बहुत बार मैंने बता दिया है कि किस पे चेंज करना है, रेडियन में, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे, 1 पाई ओवर 180 रेडियन से। तो हमारे पास ये कैंसिल होगा 0 0 से 2 पे कैंसिल होगा तो क्या आएगा 4, और 18 2 पे कैंसिल होगा तो कितना आ जाएगा वो 9, और ये आंसर किस में आ जाएगा, रेडियंस में आ जाएगा। अच्छा, अब दो रेडियस दिए हुए हैं स्टूडेंट्स, देखिए एक रेडियस ये और एक स्मॉल वाला और एक ग्रेटर वाला। तो अब हमने पहले तो रेडियस अगर हम स्मॉल का लेते हैं, radius of a smaller sector, जो छोटा सा सेक्टर है जैसे ये वाला है छोटा सा सेक्टर, इसका रेडियस हम लेते हैं तो हमारे पास कितना है वो 10 सेंटीमीटर। लेकिन जब हम टोटल का लेते हैं तो फिर हमें ऐड करना पड़ेगा। अच्छा, इसको हमने नाम क्या दे दिया, स्मॉल are का। ऐसे फिर हम रेडियस लेते हैं, radius of bigger सेक्टर। जब उसका हमने सेक्टर लेना है, कैपिटल आर नाम रखा, तो वो किसके हमारे इक्वल आएगा, टोटल लेंथ कितनी है, एक 56 है और दूसरी कितनी है 10, और साथ हम इसके लगाएंगे सेंटीमीटर्स, तो कितने आएंगे ये 66 और सेंटीमीटर आएंगे। फिर हमने इनमें से पहले तो टोटल एरिया निकाल लेंगे, हमने निकालना है बड़े का, तो टोटल से पहले बड़े से स्मॉलर का आंसर फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ दोनों सेक्टर्स का पहले फाइंड कर लेते हैं। हाँ जी, अब इसमें से क्या आएगा हमारे पास कि वैल्यू जो है हमारे पास area of a sector, area of a bigger sector लिख लेते हैं जी। Area of a bigger sector का फार्मूला हमारे पास क्या आएगा कि हमने शेडेड का निकालना है एक्चुअली, तो शेडेड का निकालने के लिए वो लेंथ ही हो जाएगा ज़रा। अगर हम इसको पहले ही निकाल लें दोनों को एरिया ऑफ अ, तो शॉर्ट होगा फिर ऐसे हमारे पास। जो शेडेड एरिया का हमने निकालना है तो वो क्या करेंगे, जो टोटल हमारे पास शेडेड एरिया है, area of a bigger sector पहले निकालना है, उसे हमने क्या करना है माइनस, और कौन सा एरिया माइनस करना है, area of a smaller sector, area of a smaller sector. तो अब उसमें से बिगर का जो हमारे पास एरिया आ रहा है वो हमारे पास किसके इक्वल है, वो हमारे पास है one by two R square, हमने उसमें रेडियस बड़ा रखा हुआ है और स्मॉल वाले में रेडियस हमने स्मॉल रखा हुआ है, दोनों का नाम हमने लेट किए थे। अब वैल्यूज़ क्या हैं, one by two capital R जो हमारे पास था उसमें हमारे पास जो वैल्यू थी वो हमारे पास क्या आई है उसमें, अच्छा दोनों में थीटा जो आ रहा है, थीटा दोनों में कॉमन लिख लेते हैं, तो क्या बाकी आ गया कैपिटल आर स्क्वायर और minus R square one by two, और थीटा जो हमारे पास निकला था, देखिए थीटा क्या आया हमारे पास four pi over nine radians में, वो लिख लिया हमने फोर पाई ओवर नाइन और हमने ब्रैकेट्स में क्लोज कर लिया। और जो बिगर सेक्टर था उसका एरिया हमारा टोटल निकला था वो कितना निकला था जी हमारे पास 66, और स्मॉल का कितना निकला था वो हमारे पास स्मॉल का 10 दिया हुआ है।
तो राइट कर लेंगे 66 का स्क्वायर और फिर स्मॉल का जो रेडियस है वो 10 का स्क्वायर। इस तरह से स्टूडेंट्स हमारे पास जो वैल्यू आएगी 66 का स्क्वायर लेंगे इसमें, तो ये टू टू से कैंसिल भी हो रहा है, कितने आ जाएंगे टू पाई ओवर नाइन, और 66 का स्क्वायर आएगा 4356, और 10 का स्क्वायर हमारे पास 100 होता है। अब आ रहा है टू पाई ओवर नाइन। अब 4356 से जब 100 माइनस करेंगे तो हमारे पास स्टूडेंट्स आएगा 4256। अब 9 पे डिवाइड हो रहा है, जब इसको 9 पे डिवाइड करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और पाई को वैल्यू पुट करेंगे और 9 पे डिवाइड करेंगे तो डेसिमल में हमारे पास आंसर आएगा, वो आएगा 2970। अब हमने यूनिट जो लिखना है हम यहाँ पे लिख लें सेंटीमीटर्स के, लेकिन पहले आपने देख लेना है कि रेडियस के साथ यूनिट क्या देखे हैं। देखिए रेडियस का यूनिट क्या दिया हुआ है सेंटीमीटर, तो इसलिए हम क्या लिखेंगे सेंटीमीटर, लेकिन उसका आंसर फिर स्केयर्स में राइट करेंगे। इस तरह से हमारे पास ये क्वेश्चन था। अब क्वेश्चन नंबर हमारे पास 12 है, find the area of sector with central angle pi over two radians. तो ये उससे वैसे ही आसान आ गया स्टूडेंट्स कि area of a sector find करना है, उसका क्या दिया हुआ है जी हमारे पास उस पर ऑलरेडी सेंट्रल एंगल दिया हुआ है, तो थीटा दिया हुआ है हमारे पास पाई ओवर फाइव रेडियंस में ऑलरेडी, और आर भी रेडियस दिया हुआ है उसका, वो कितना है हमारे पास 10 सेंटीमीटर। ये फाइंड आउट क्या करना है हमने इसका area of a sector. I hope कि आपको लर्न हो गया होगा formula one by two R square theta या वन बाय टू आर क्या है 10 का स्क्वायर और थीटा कितना आ रहा है आपके पास पाई ओवर फाइव। अब ये जो 10 है इसका जब स्केल लेंगे तो हमारे पास आएगा 100 और पाई ओवर फाइव। अब इसमें से ये हमारे पास 5 कितना आ जाएगा 20, और 2 पे डिवाइड करें तो क्या आ जाएगा 10, और पाई की वैल्यू लिख लेंगे 3.14, और इस तरह से हमारे पास जो आंसर आएगा डेसिमल में वो आएगा 31.4। अगर 3 भी लिखना चाहें तो मैं पाई की वैल्यू राउंड ऑफ कर लिया तो तब भी आप लिख सकते हो, और क्या लिखेंगे सेंटीमीटर स्केयर राइट करेंगे। इसी तरह से स्टूडेंट्स हमारे पास जो नेक्स्ट पार्ट है इसका वो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 13 है कि find the area of the sector angle. तो वो भी बिल्कुल उन्हीं लाइंस पे हमने सॉल्व करना है कि एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड करना है और रेडियस क्या दिया हुआ है 2 सेंटीमीटर। अब इसमें जो उसने रेडियस मेंशन है वो हमारे पास आर मेंशन है, वो कितना दिया हुआ है हमारे पास 2 मीटर, और उसने इसका एरिया मेंशन किया हुआ है एरिया ऑफ अ सेक्टर, इसमें गिवन है एरिया ऑफ अ सेक्टर, वो कितना दिया हुआ है 10।
मीटर और स्केल। क्या फाइंड करना है हमने? इसका एंगल फाइंड करना है। अगर हम डायग्राम बनाएं, इसकी डायग्राम चेक करें तो हमारे पास जो वैल्यूज़ दी हुई है, लेट्स सपोज कि ये हमने एक सेक्टर ले लिया, आर्क ले ली है और ये हमारे पास उसका रेडियस दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक, वो कितना दिया हुआ है? टू मीटर। और इसमें से उसका जो टोटल एरिया है हमारे पास वो दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? टेन मीटर्स के। हमने फाइंड आउट क्या करना है? फाइंड आउट हमने ये करना है कि ये वाला जो सेंटर वाला जो एंगल बन रहा है, ये ये थीटा थीटा जो है हमने वो फाइंड आउट करना है। तो सिर्फ इतना ही होगा कि हम पहले उसको फार्मूला लिख लेंगे और फिर उसकी वैल्यू फाइंड कर लेंगे। तो फार्मूला क्या है हमारे पास? एरिया ऑफ अ सेक्टर का one over two R square theta. यहाँ पे एरिया ऑफ सेक्टर दिया हुआ है टेन है, वन बाय टू है, आर की वैल्यू हमारे पास टू है, थीटा हमने फाइंड करना है। टू का स्केयर क्या आएगा? फोर डिवाइड बाय टू है, तो ये टू कैंसिल हो जाएंगे हमारे पास, ये टू मल्टीप्लाई हो रहा है, जब ये लेफ्ट हैंड साइड पे आएगा तो टू क्या होगा? डिवाइड, इसका मतलब टू फाइव द टेन आएंगे। तो किस में जब एंगल हमने ये फार्मूला लगाते हैं, हमने कहा था थीटा मस्ट भी किस में लेते हैं, हम इसको रेडियंस में लेते हैं। तो स्टूडेंट्स कमेंट्स लाजमी करें, इंशाल्लाह आपको बहुत जल्द नेक्स्ट लेक्चर के साथ मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।